नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ashwani Pandey, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। नाउ हाल ही में जिनेवा स्विट्जरलैंड में जो United Nation Human Right Council की ऑफिस है वहां पे हो रही थी वोटिंग। एक रेगुलेशन पास करवाना चाह रहा था Britain, यूनाइटेड स्टेट अमेरिका और canada मिलकर। ये लोग चाह रहे थे कि वो रेगुलेशन पास कर दिया जाए जिस रेगुलेशन के बेसिस पर जो china का शिनजियांग प्रांत है, जहाँ पे उइगर मुस्लिम्स को china ने बंधक बना रखा है या डिटेंशन कैंप वगैरह में डाल रखा है, और इस बात को वो दुनिया में प्रमोट करता है कि मैं उन्हें री एजुकेट कर रहा हूँ या उन्हें कोई अच्छी नॉलेज दे रहा हूँ, ना कि कोई प्रताड़ना दे रहा हूँ। तो उस मुद्दे पे चर्चा की जा सके। लेकिन जब इसकी वोटिंग होने लगी तो वहाँ पे 47 देश मौजूद थे जो वोट डाल सकते थे, जिनमें से इस प्रस्ताव के सपोर्ट में केवल 17 देशों ने वोट डाला और 19 देशों ने china के साथ आकर इसके अगेंस्ट में वोट डाल दिया और 11 देशों ने abstain कर दिया। abstain करने वाले देशों में india भी शामिल था और india के साथ में यूक्रेन, मैक्सिको और ब्राज़ील भी शामिल थे। इन सारे देशों ने abstain कर दिया, ना तो सपोर्ट में वोट डाला और ना ही विरोध में वोट डाला। लेकिन Pakistan उन देशों में शामिल था जो इस प्रस्ताव के विरोध में वोट डाल रहे थे, यानी china के साथ में। इसके अलावा जो OIC countries है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉरपोरेशन, तो उन छप्पन देशों में से सत्रह देश मौजूद थे इन सैंतालीस के ग्रुप में कि ये भी वोट डाल सकते थे। तो इन सत्रह में से बारह देशों ने china के सपोर्ट में आकर उस रेगुलेशन के विरोध में वोट कर दिया, चार ने abstain कर दिया। केवल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉरपोरेशन का एक देश सोमालिया था जिसने इस रेगुलेशन के सपोर्ट में वोट डाला कि हाँ ये रेगुलेशन पास होना चाहिए और जो भी शिनजियांग प्रांत में हो रहा है उस पर लिटरली यहाँ पे चर्चा होनी चाहिए। लेकिन मेजोरिटी जो थी वो विरोध में चली गई, इस वजह से ये रेगुलेशन पास नहीं हो पाया। india ने सपोर्ट में भी वोट नहीं किया और विरोध में वोट नहीं किया, india ने abstain कर दिया। तो इस बात को समझेंगे कि india ने abstain क्यों कर दिया, क्यों नहीं इसका सपोर्ट किया और क्यों नहीं पास करवा के और उइगर मुस्लिमों के ऊपर हो रहे अत्याचार के बारे में चर्चा होने का सपोर्ट किया। इसके अलावा यहाँ पे एक बात ये भी क्लियर हो जाती है कि जो Pakistan अपने आप को कहता है कि the guardian of Islamic world, तो उसने भी यहाँ पे अपना डबल स्टैंडर्ड्स खेला है और उसके ये डबल स्टैंडर्ड्स का एक्सपोज ही है कि उसने इस रेगुलेशन का विरोध कर दिया कि वहाँ पे चर्चा नहीं होनी चाहिए जो शिनजियांग में हो रहा है, उसने china के सपोर्ट में वोट कर दिया। और जो इस्लामिक कंट्रीज़ हैं जो बार बार india को टारगेट करती हैं माइनॉरिटी के ऊपर लेकर कि ह्यूमन राइट का उल्लंघन हो रहा है या ऐसी कुछ बातें करती हैं, तो उनकी भी सत्रह कंट्रीज अवेलेबल थी वहाँ पे वोट डालने के लिए, लेकिन उनमें से बारह ने इसके विरोध में ही वोट करा है, चार ने abstain कर दिया है, सिर्फ एक कंट्री सोमालिया थी जिसने इसके सपोर्ट में वोट किया है। तो इन सारे देशों का डबल स्टैंडर्ड क्लियर होता है कि ये लोग किस माइंडसेट से चलते हैं, क्योंकि इनको भी पता है china के विरोध में वोट कर तो दोगे लेकिन कल को कोई भी ज़रूरत लगेगी जब पैसा उधार मांगने जाओगे तो मिलेगा है नहीं। china बहुत ज़्यादा इन लोगों को पैसा प्रोवाइड करा सकता है, इस वजह से china के विरोध में जाना नहीं चाहते थे। सेम बात Pakistan के लिए भी लागू होती है, ये किसी का हित नहीं है, जिससे इसको पैसा ज़्यादा मिलना होता है उसी के सपोर्ट में ये बातें करना शुरू कर देता है। पहले ये अमेरिका को गरिया रहा था, अब आईएमएफ से इसको लोन चाहिए था, एफ सिक्सटीन को अपग्रेड कराने का इसको पैकेज चाहिए था, डायरेक्टली लोन चाहिए था, या एड चाहिए था, तो इसने सपोर्ट करना शुरू कर दिया यूक्रेन का। और उसके बाद में अमेरिका ने इसके ऊपर काफ़ी दया दृष्टि भी दिखाई और काफ़ी सपोर्ट भी किया है। नहीं तो जब वॉर शुरू हुआ था यूक्रेन और रसिया का, उसके एक दिन पहले इमरान खान मॉस्को गए थे, तो वहाँ पे उन्होंने कहा था कि I am feel very excited. ये वीडियो में क्लिक में भी है, आप कभी गूगल पे सर्च करके देख लेना। रही बात india की कि india ने सपोर्ट क्यों नहीं किया इस रेगुलेशन का, तो देखो india का मानना है कि हम किसी के भी इंटरनल मैटर में कभी भी इंटरफेरेंस नहीं करते हैं, ना तो हम किसी का इंटरफेरेंस अपने इंटरनल मैटर में एक्सेप्ट करते हैं। कभी-कभी USA india को ज्ञान देता है ह्यूमन राइट के ऊपर, तो india भी रिटेलिएट कर देता है। जैसे कि यह जयशंकर साहब ने क्लियरली कह दिया था कि आप तो बहुत ज़्यादा चिंतित हो ये बोलकर कि india में ह्यूमन राइट का उल्लंघन हो रहा है, तो हम भी बहुत ज़्यादा कंसर्न है जो अमेरिका में हेट क्राइम हो रहा है या जो वहाँ पे ह्यूमन राइट का वायलेशन हो रहा है, इसको हम बहुत क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं, बहुत पैनी निगाह बनाए हुए हैं इसके ऊपर, और हमें भी इस बात का कंसर्न है कि अमेरिका में ऐसा हो रहा है। तो ये india और अमेरिका का चलता रहता है। लेकिन Pakistan हमेशा india को अब्यूज़ करता है इस बात को लेकर कि india में ह्यूमन राइट्स का उल्लंघन हो रहा है, जबकि Pakistan खुद के देश में जो उसी के मजहब के लोग हैं, जैसे Pakistan मुस्लिम मेजोरिटी कंट्री है और उसके नाम में ही यह है कि वो एक मुस्लिम कंट्री है, उसका ऑफिशियल संविधान में लिखा हुआ है, वो सेकुलर नहीं है। तो वहाँ पे जो अहमदिया हैं उनको मुस्लिम मानता ही नहीं, उनका जीना हराम कर रखा है। हिंदू और सिख की तो कोई बात ही नहीं उन्हें, लेकिन जो अहमदिया हैं उनको भी वो प्रताड़ित करता रहता है। उसके बाद में सिया सुन्नी का तो फाइट होता रहता है, ये तो बहुत फेमस फाइट है। तो ऐसा चलता है Pakistan का। लेकिन तो इस वजह से india ने इस रेगुलेशन का सपोर्ट नहीं किया, क्योंकि ये इंटरनल पार्ट था या इंटरनल इशू था china का। और china के एम्बेसडर थे, उन्होंने क्लियर कर दिया था कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनको टारगेट किया जा रहा है और कल को आज हमारी बारी है तो कल किसी और की बारी भी हो सकती है और कोई बचेगा नहीं। हम भी इस पर काफ़ी रेगुलेशन वगैरह का प्रस्ताव दायर कर सकते हैं और ला सकते हैं और चर्चा कर सकते हैं। सबको अपने अपने रिकॉर्ड देखने चाहिए ह्यूमन राइट के, उसके बाद में हमारे ऊपर कोई कीचड़ उछाले। एक नज़र उन पर भी डाल लेते हैं जो लोग इसको लेकर आए थे, Britain, अमेरिका और canada. canada बहुत ज्ञान देता रहता है india को भी कि ह्यूमन राइट्स का उल्लंघन हो रहा है, यह है वो है। जब किसान लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे तो canada काफ़ी उछल रहा था, लेकिन उसके अगले ही महीने उसने क्या किया था, आपातकाल लगा दिया था। अगर आप नेट पर सर्च मारोगे कि दुनिया की सबसे फेयर डेमोक्रेसी कौन सी है, तो उनमें से canada नंबर एक पर आएगा। india USA एक ही कैटेगरी में आता है, लेकिन canada ऑस्ट्रेलिया सबसे नंबर वन डेमोक्रेसी में आता है। और डेमोक्रेसी के लिए सबसे बुरी बात क्या होती है कि वहाँ पर आपातकाल लग जाना। और ये हुआ था canada में भी, हाल ही में हुआ था। आप सर्च मारोगे जब ये कि सबसे अच्छी डेमोक्रेसी दुनिया की कौन सी है, canada का नाम आएगा, तो साथ में ये भी सर्च मार लेना कि आपातकाल जल्दी में कहाँ पर लगा था, वो भी canada में ही लगा था। और वो सबको दुनिया भर को ज्ञान देता रहता है कि नहीं डेमोक्रेसी रखो, ये वो ठीक है। हम china का सपोर्ट नहीं कर रहे, हम लोग प्राउड डेमोक्रेसी है, वर्ल्ड की लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है, हमें इस बात में काफ़ी प्राउड फील होता है, लेकिन हमें हमारे मैटर में कोई आके दूसरा ज्ञान देगा तो वो बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं होगा। ये india का स्टांस शुरू से रहा है, इसलिए india दूसरे के मैटर में भी इन्वॉल्व नहीं होना चाहता है। इसी वजह से india ने abstain कर दिया है, ना कि कोई india का और china का पैचअप हो गया है किसी मैटर को लेकर, इस वजह से india ने abstain किया है और china के खिलाफ वोट नहीं किया। यहाँ china के खिलाफ वोट करने का बात नहीं था, यहाँ बात था अपनी पॉलिसी को सस्टेन करना, आगे बढ़ाना, ना कि सिर्फ इस वजह से china के विरोध में वोट कर देना कि china और हमारा अच्छा खासा बनता नहीं है तो हमारा कन्फ्लिक्ट है, बॉर्डर डिस्प्यूट है, इस वजह से नहीं बल्कि इस वजह से क्योंकि india की ये पॉलिसी रही है। बाकी ऐसी और वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।